हाय फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे काली खांसी के बारे में, जिसको बहुत से लोग कुत्ता खांसी का या कुकर खांसी के नाम से भी जानते हैं। फ्रेंड्स ये एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो आमतौर पे हर बच्चे को लाइफ में एक बार ज़रूर होती है, क्योंकि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होते हैं। तो कभी भी ऐसा होता है कि घर में अगर किसी एक बच्चे को हुई है तो दूसरे बच्चे को भी इसका इन्फेक्शन होने का डर हो जाता है। तो हमें आमतौर पे ये करना चाहिए फ्रेंड्स कि अगर घर में बहुत से बच्चे हैं तो हमें अगर किसी बच्चे को ये खांसी हुई है तो बाकी बच्चों को हमें थोड़ा सा उस बच्चे से अलग रखना चाहिए, या बच्चों को थोड़ा सा एक दूसरे के साथ खाना, जैसे बच्चे एक दूसरे का जूठा खा लेते हैं तो थोड़ा अवॉइड करना चाहिए उन चीज़ों को, क्योंकि इन्फेक्शन होने की वजह से ये खांसी एक से दूसरे बच्चे में बड़ी ईजिली फैल जाती है। तो फ्रेंड्स बहुत से बच्चे हैं जो इस खांसी को के लक्षण को समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि ये खांसी जो है ये दूसरी खांसी से बिल्कुल अलग होती है। क्योंकि आमतौर पर जब हमें पहले खांसी होती है तो वो या तो गला ख़राब होने की वजह से होती है या टॉन्सिल्स होने की वजह से होती है। बट जो काली खांसी होती है इसके लक्षण भी अलग होते हैं और इसके बारे में हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर हम टाइम जाते इस बीमारी का इलाज नहीं करते हैं तो ये इस बीमारी की जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और फ्रेंड्स सबसे पहले हम इस खांसी के लक्षण देखेंगे कि ये खांसी दूसरी खांसी से कैसे अलग है और हम कैसे पहचानें कि बच्चे को काली खांसी है। तो फ्रेंड्स इसके लक्षण मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ कि जब भी इस खांसी की शुरुआत होती है तो बच्चा जब भी खांसेगा तो उसके मुंह से एक सीटी जैसी या एक हुटर जैसी आपको आवाज़ आएगी, मतलब खांसते समय बहुत लंबा स्वर जाएगा खांसते हुए। और ये खांसी आमतौर पर रात को काफ़ी उठती है बच्चे को। जब बच्चा रात को सोएगा तो उसको पूरी रात खांसी आती है और जैसे आप कोई खांसी का सिरप देते हैं तो उससे कम वो खांसी का सिरप भी कोई असर नहीं करता काली खांसी के ऊपर, क्योंकि इसका इलाज जो है उसके लिए आपको एंटीबायोटिक्स बच्चों को देनी पड़ती हैं। पर फ्रेंड्स मैं इसलिए आपको ये बताना चाहती हूँ कि हम पहले से अगर इसके बारे में जान लें, इसके लक्षण के बारे में जान लें, तो हमें बच्चे को एंटीबायोटिक ना देनी पड़े और हम घरेलू चीज़ों से ही इस खांसी को ठीक कर पाए। तो सबसे पहले इसके लक्षण हम देखते हैं फ्रेंड्स क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स पहला लक्षण है जब भी ये खांसी होती है तो बच्चे का मुंह जो है वो लाल रहना शुरू हो जाता है, बच्चे के आंखों के नीचे लाली आ जाती है, आंखों से कंटिन्यूस पानी आना शुरू हो जाता है, बच्चों की नाक बहनी शुरू हो जाती है, बच्चे को चेस्ट में पेन होना शुरू हो जाता है। और फ्रेंड्स इस खांसी में क्या होता है कि कफ नहीं होती है, जब भी आम दूसरी खांसी जब हमें होती है तो हमारे मुंह में कफ आता है, बट जब भी काली खांसी होती है, काली खांसी में कफ नहीं होती, इसमें सूखी खांसी होती है और कफ जो है वो हमारे चेस्ट में जम जाती है। इसलिए फ्रेंड्स इसका इलाज जो है अगर हम वन वीक के अंदर नहीं करते हैं तो धीरे धीरे जो है ये खांसी निमोनिया में बदल जाती है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि बच्चों की पसली चलनी शुरू हो जाती है, बच्चों को हल्का फीवर रहता है, बॉडी पेन बच्चे को बहुत ज़्यादा रहता है, बच्चे की भूख ख़त्म हो जाती है बिल्कुल, और बच्चा जब खाएगा नहीं तो उसका इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो जाता है। तो कोई भी जो प्रॉब्लम उस दौरान बच्चे को होगी तो वो बहुत जल्दी बच्चा उसको कैच कर लेगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमने इसके लक्षणों को देखा। अब हम देखेंगे कि उसके कौन से हम घरेलू उपाय ऐसे करें जिसको, जिससे हम इस खांसी को जल्दी से ठीक कर पाए। तो सबसे पहले है फ्रेंड्स अदरक का रस। तो आप ऐसा कीजिए फ्रेंड्स, अगर बच्चा आपका चार या पाँच महीने का है तो आप फोर या फाइव ड्रॉप्स अदरक का रस निकाल के उसके पीछे फोर फाइव ड्रॉप्स जो है आप हनी ऐड करेंगे और उसको हल्का सा गुनगुना पानी ऐड करके उसको पतला सा एक सिरप सा बना लेंगे और बच्चे को दिन में एक या दो बार आप चटा देंगे। और फ्रेंड्स सेकंड उपाय है गर्म पानी। फ्रेंड्स आपको बच्चे को दिन में पाँच से छः बार गर्म पानी पिलाना है, हल्का सा नमक ऐड करके। नमक भी आपको सेंधा नमक ऐड करना है उसके अंदर। आप अगर बच्चा इकट्ठा नहीं पी पाता, एक कटोरी पानी नहीं पीना चाहता बच्चा, तो चाहे आप एक एक दो दो चम्मच बच्चे को गर्म पानी आप पिलाते रहें, जिससे क्या होगा कि जो कफ उसके चेस्ट में जम गई है बच्चे के, वो मेल्ट होके उसके इमोशन के रास्ते जो है वो निकल जाएगी। थर्ड पॉइंट जो आता है फ्रेंड, लहसुन का रस। लहसुन का रस भी फ्रेंड्स इसके लिए बहुत अच्छा रहता है, बट बहुत से बच्चे हैं जिनको लहसुन का टेस्ट नहीं आता, वो पी नहीं पाते हैं उसके रस को। तो आप इसको क्या कर सकते हैं फ्रेंड्स, एक मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको लहसुन का ऑयल बनाना सिखाया था। उसमें आप लहसुन को और सरसों के तेल के अंदर गर्म करके वो तेल जो हल्का गुनगुना करके बच्चे के चेस्ट पे आप लगा सकते हैं। बच्चे को हल्के हल्के सिकाई कर सकते हैं चेस्ट पे आप गर्म कपड़े से, या आपके पास हीटिंग पैड आप उससे कर सकते हैं। फ्रेंड्स एक बार ये मेरे बेटे को भी बचपन में इस तरह से काली खांसी हो गई थी, तो हम लोग काफ़ी परेशान रहे थे, क्योंकि काली खांसी जो है फ्रेंड्स ये थोड़ी सी लंबी चलती है। जैसे आम खांसी जो है वो चार या पाँच दिन ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ते में ठीक हो जाती है, बट काली खांसी जो है पंद्रह दिन से एक महीने का टाइम जो है वो आम तौर पे इस खांसी में लग जाता है, क्योंकि ये खांसी आती तो बहुत जल्दी से है बच्चे को, बट इसका जो जाने का टाइम है वो बहुत स्लो है। इसका धीरे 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 करके ये खांसी जो है वो ठीक होती है बच्चे की। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने उस समय अपने बेटे को जो दिया था, उस समय डाबर कंपनी का चूरन एक सितोपलादी नाम से चूरन आता है, बट आजकल ये झंडू या और भी बहुत से आयुर्वेदिक कंपनियों का आ रहा है, आप कोई भी दे सकते हैं। उसको आपको कैसे देना है फ्रेंड्स, उसके ऊपर सारा लिखा हुआ है। आप जब भी ये चूरन लेंगे इसको हल्का सा शहद के अंदर मिला के मिक्स करके आपको बच्चे को खिलाना है और उसके साथ ही आपको हल्का गुनगुना पानी देना है, ताकि जैसे बच्चे के मुंह में आप वो चूरन डालेंगे उसके ऊपर से गर्म पानी बच्चे को पिला देंगे। तो फ्रेंड्स ये चूरन भी बेसिकली काली खांसी के लिए ही है, तो जो हफ्ते या दस दिन के अंदर अपना रिजल्ट बड़ी जल्दी दिखाता है और बच्चे की खांसी जो है बड़ी जल्दी ठीक हो जाती है। तो फ्रेंड्स ये थे काली खांसी के लक्षण और उसको ठीक करने के उपाय। तो आप फ्रेंड्स इसके लक्षण को पहचान के आप जल्दी से जल्दी अपने बच्चे का ट्रीटमेंट आप शुरू कर सकते हैं इसके, ताकि बच्चे की प्रॉब्लम जो है वो बहुत आगे बढ़े ना। अब एक चीज़ और फ्रेंड्स आपको इसमें करनी है कि बच्चे को आपको दूध जब भी देना है तो उसके अंदर आप बॉर्नविटा या चाय पत्ती ऐड करके देंगे, क्योंकि अगर खाली आप बच्चे को दूध पिलाएंगे तो उससे बच्चे को कफ और ज़्यादा बनेगा और बच्चे को प्रॉब्लम जो है खांसी की और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। अब फ्रेंड्स एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहूँगी कि अगर बच्चा आपका पाँच या छः साल का है और वो मलट्ठी को चूस सकता है, वैसे तो मलट्ठी के आजकल गोलियां भी आते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि हम लोगों के टाइम पे उस समय मलट्ठी की टैबलेट्स नहीं आती थी, बट आजकल आयुर्वेदिक में मलट्ठी की टैबलेट्स भी आने लग गई हैं। तो आप अगर बच्चा बड़ा है तो आप उसको वो भी चूसने के लिए दे सकते हैं मलट्ठी की टैबलेट्स। आप उसको मलट्ठी की टैबलेट और थोड़ी सी मिश्री धागे वाली आप बच्चे को दे के, वो बच्चा अगर जब तक चूसता रहेगा तो उसका जो कफ है वो पतली होके मेल्ट होती रहेगी और वो जो है मोशन के रास्ते निकलती रहेगी। अब फ्रेंड्स एक चीज़ और मैं आपको बताऊंगी कि जो हमारी नानी या हमारी दादी बताया करती थी कि जब भी बच्चे को काली खांसी हो तो उनको पानी को या दूध को काट के पिलाना चाहिए। तो फ्रेंड्स आप इसको अंधविश्वास भी समझ सकते हैं या बड़ों का विश्वास भी समझ सकते हैं कि इन चीज़ों से फ़र्क तो पड़ता है फ्रेंड्स के मैंने भी अपने बच्चों को उस समय दिया था एक विश्वास समझ के। तो फ्रेंड्स वो मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से पानी को काट के बच्चे को पिलाना है। आपको पानी एक गिलास में गुनगुना पानी लेना है और इस तरह का कोई भी नाइफ़ जो आपके घर में हो इसको आपको आग के अंदर गर्म करना है। इतना गर्म करना है कि इसका आगे वाला हिस्सा जो वो बिल्कुल लाल हो जाए। जब लाल हो जाएगा फ्रेंड्स तो हमें पानी में इसको इस तरह से सीधा सीधा सात बार काटना है, ऐसे और ऐसे, जैसे हम क्रॉस लगाते हैं इस तरह से हमें सात बार पानी को काटना है। तो जब हम पानी को काटेंगे तो इसमें छन दे के आवाज़ आएगी, क्योंकि जब ये गर्म होगा नाइफ़ तो जब ये पानी के अंदर जाएगा तो इसमें एक साउंड आएगी आपको छड़ छड़ के। तो ये जो साउंड है ये काली खांसी के लिए एक टोटका कह सकते हो या एक बड़ों का विश्वास कह सकते हो फ्रेंड्स कि बच्चे को बहुत जल्दी काली खांसी को ठीक करता है। ये फ्रेंड्स हमने भी किया था और आपका मन माने तो आप भी इस उपाय को कर सकते हैं। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अपने आने वाली वीडियो में। Bye friend.